अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. मैं हूं HATAF NAZIM और मेरे चैनल पे मिलती हैं आप लोगों को बहुत सारी प्रोफेशनल क्लासेस। तो आज की जो प्रोफेशनल क्लास है आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, क्योंकि आज मैं आप लोगों को बताऊंगी क्लिनजिंग की टाइप्स या Cleanser की टाइप्स। Cleanser जो आप मार्केट से परचेज करते हैं अपने स्किन के अकॉर्डिंग आपने कैसे परचेज करना है, इस वीडियो में आप लोगों को ये भी पता चलेगा। इसके अलावा कौन सा Cleanser किस किस स्किन पे यूज़ किया जाता है और उसके काम क्या हैं और क्यों लेना चाहिए और क्यों नहीं लेना चाहिए, ये सब कुछ आप लोगों को मैं बताऊंगी। साथ साथ मैं प्रोडक्ट्स की पिक्चर्स भी लगाती जाऊंगी। मार्केट में कम या ज़्यादा प्राइसेस की ये प्रोडक्ट सारी अवेलेबल हैं। तो skincarecourse में अगर आप प्रोफेशनली जाना चाहते हैं, स्किन केयर को समझना चाहते हैं, इवन अगर आप प्रोफेशनल नहीं भी हैं तो करना चाहते हैं, तो ये क्लास आप लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल है। इसके अलावा वाइटनिंग की एक बहुत ज़बरदस्त क्लास आप लोगों के लिए मैं लेके आने वाली हूँ, वो आप लोगों ने ज़रूर देखनी है। Whitening night cream, whitening day cream, whitening cleanser, toner, सब कुछ आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, तो वो भी आपने क्लास मिस नहीं करनी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं। जिन लोगों ने पहले से चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है वो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जी अब हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। जब हम बात करते हैं जी स्किन केयर की, तो सबसे पहले जो स्किन केयर में चीज़ इंक्लूड होती है या बहुत ज़रूरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है जी Cleanser। और Cleanser आपकी स्किन को क्लींस करता है, आपकी स्किन, आपके जो पोर्स हैं उनको नीट करता है, क्लीन करता है। Cleanser ही वो फर्स्ट स्टेप है। जब आप इसको स्टार्ट करते हैं तो आपकी स्किन जो है वो 50% वर्क करना शुरू कर देती है और नीट होना शुरू हो जाती है। तो अब अगर टाइप्स की बात की जाए तो सबसे पहले जो हमारे पास क्लिनजिंग की टाइप है वो है जी जेल Cleanser। जेल Cleanser जो है वो न्यूट्रोजीना का जो है वो बहुत अच्छा है। इसके अलावा ओरिफ्लेम में भी जेल Cleanser जो है वो बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो जेली की तरह होती है, जेल फॉर्म में होता है, ट्रांसपेरेंट होता है। और इसके अलावा ये मेकअप को रिमूव बहुत अच्छे तरीके से करता है, ग्रेट मेकअप रिमूवर है ये। और अगर बात की जाए कि ये कौन सी स्किन टाइप्स के लिए बेहतर है, तो ये जी नॉर्मल, ऑयली कॉम्बिनेशन और एक्नी प्रोन स्किन को सूट करता है, ठीक है। इसके इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो हाइड्रेटिंग इंग्रेडिएंट होते हैं और ये इंग्रेडिएंट जो है आपकी स्किन को ड्राई नहीं छोड़ते हैं, बिल्कुल ड्राई नहीं छोड़ते हैं। और ये अगर बात की जाए तो ये बेस्ट है तमाम स्किन टाइप्स के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है जी क्रीम Cleanser। क्रीम Cleanser जो है वो मोस्टली यूज़ होने वाला Cleanser है और इसमें मैंने आप लोगों को अक्सर दिखाया है, जो Cleanser दिखाते हैं, जो फेशियल्स में Cleanser मिल रहे होते हैं लाइक this, ये सारे जो हैं Cleanser ये क्रीम Cleanser होते हैं। क्रीम Cleanser का वर्क क्या होता है जी, क्रीम Cleanser आपकी स्किन को मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज देता है, ठीक है। इसमें झाग नहीं होती, फॉर्म नहीं होता। क्रीम Cleanser यूज करने के बाद आपकी स्किन जो है वो ना तो ड्राइनेस फील करती है, ना ही ये स्किन को डिहाइड्रेट करता है। इसके अलावा जी ये सीबम को कंट्रोल करता है और ये ग्रेट मेकअप रिमूवर है, यानी इसके साथ आप मेकअप भी रिमूव कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से। और ये कौन सी स्किन के लिए है जी, ये है जी ड्राई और सेंसिटिव स्किन के लिए बेस्ट है, ठीक है। नॉर्मल स्किन टाइप वाले भी इसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ड्राई और सेंसिटिव स्किन के लिए ये बेस्ट है। उसके बाद आ जाते हैं जी हम फॉर्म Cleanser पे। फॉर्म Cleanser जो है वो क्रीम फॉर्म में भी होता है, जेल फॉर्म में भी होता है, ठीक है। ये फॉर्म बनाता है, यानी झाग बनाता है और डस्ट को बहुत अच्छे तरीके से रिमूव करता है जी पोर्स में से। और इसमें जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो आपकी स्किन को ड्राई करते हैं, आपकी स्किन से ऑयल को कंट्रोल करते हैं, ठीक है, और उसके साथ साथ क्लिनजिंग भी करते हैं। और ये आपकी ऑयली और कम्बिनेशन स्किन के लिए बहुत बेस्ट है, थर्ड वन, ठीक है, ऑयली Cleanser. और मैंने पिक्चर भी लगा दी है। फॉर्म Cleanser जो है वो अक्सर आपको बहुत सारी कंपनीज के मिल रहे होते हैं। लो कंपनी का लेना चाहें तो भी ले सकते हैं, हाई कंपनी का लेना चाहें तो भी ले सकते हैं। और फ्लेम में भी फॉर्म Cleanser जो है वो अवेलेबल है। clay cleanser, जैसे कि नेम से ही जाहिर हो रहा है कि clay cleanser clay इंक्लूड है।
इसमें जो है।
clay cleanser मैं आप लोगों के साथ पहले शेयर कर चुकी हूँ, उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँ दे दूँगी। और लॉरियल का मैंने आप लोगों को clay cleanser जो है वो दिखाया था, इसमें क्ले इंक्लूड होती है। ये जो Cleanser है ये वाहिद वो Cleanser है जो मेकअप को बहुत अच्छे तरीके से रिमूव नहीं करता, बल्कि इसको एज अ मेकअप रिमूवर हम यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन ये आपके स्किन पे मैटिफाइंग इफेक्ट देता है, ठीक है। और क्ले मास्क की तरह से ये होता है देखने में। और ये क्लीन ये जो Cleanser है इसको आप रिमूव करते हैं, वॉश आउट करते हैं, ठीक है। और ये ऑयली और कम्बिनेशन स्किन के लिए बहुत बेस्ट है। लिंक डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा, पिक्चर मैंने लगा दी है। अब आ जाते हैं जी पाउडर Cleanser पे। पाउडर Cleanser मैंने आप लोगों के साथ पहले भी शेयर किया था। पाउडर Cleanser जो है इसकी प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो तकरीबन ये पाउडर फॉर्म में होता है। इसको आप अच्छे तरीके से वाटर में, और अगर आपकी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप इसको बना सकते हैं जी रोज़ वाटर में, ठीक है, या टोनर टोनर में भी आप इसको मिक्स कर सकते हैं। जितना आप चाहें थिक बना लें, जितना चाहे आप थिन बना लें, और फिर आप इसके साथ अपनी क्लिनजिंग करते हैं। और इसकी जो इसके जो रिज़ल्ट्स हैं वो एक्सफोलिएशन की तरह होते हैं, जिस तरह से मैंने पहले आप लोगों के साथ शेयर किया था ये पाउडर Cleanser, ठीक है। तो ये मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। ये एक्चुअली स्क्रब है, पाउडर स्क्रब है। इसको भी ऐसे ही बनाते हैं या रोज़ वाटर में या फिर आ, पानी, सादे पानी में भी आप बना सकते हैं। और ये आपकी क्लिनजिंग करने के साथ, स्क्रबिंग करने के साथ साथ क्लिनजिंग भी करता है, ठीक है। तो जितने भी पाउडर Cleanser है मार्केट में, आप अगर परचेज करते हैं तो वो क्लिनजिंग करने के साथ साथ एक्सफोलिएशन भी करेंगे आपकी स्किन की। तो ये जो मेरे पास है ये है जी बानो हर्बल का, इसका भी लिंक मैं आप लोगों के साथ डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगी। और जो पाउडर Cleanser है, पाउडर Cleanser आपकी ऑयली स्किन के लिए बहुत बेहतर है, कम्बिनेशन स्किन के लिए बहुत अच्छे हैं और सेंसिटिव स्किन के लिए बहुत अच्छे हैं। और ये डीप फेशियल क्लिनजिंग भी करते हैं, ठीक है, पाउडर Cleanser। अब आ जाते हैं जी micellar cleansing water. Micellar cleansing water आप लोगों के साथ मैंने अभी कल या परसों वीडियो शेयर की थी, उसमें आप लोगों को दिखाया था माइसेलर वाटर जो है एक्चुअली मेकअप रिमूवर है और मेकअप रिमूव करने के साथ साथ ये बहुत अच्छी सी क्लिनजिंग भी करता है और आप लोगों को फ्रेश लुक देता है। ये मैं निविया का आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, आप चाहें तो गार्नियर का ले सकते हैं या किसी और भी कंपनी का ले सकते हैं। इसमें ऑयल्स भी मौजूद होते हैं, ये ऑयल्स आपकी स्किन को बहुत अच्छे तरीके से क्लींस करते हैं और ये ऑल स्किन टाइप पे यूज़ किया जाता है। अब आप ये देखें कि यहाँ पे आपको ऊपर हल्का हल्का सा ऑयल नज़र आ रहा होगा इसमें, ठीक है। और ये बिल्कुल वाटरी फॉर्म में होते हैं और इसमें माइनर सा ऑयल ऐड होता है, इसमें टोनर ऐड होता है, तो ये आपकी स्किन की क्लिनजिंग करते हैं, मेकअप रिमूव करते हैं, उसके साथ साथ टोनिंग भी करते हैं, ठीक है। और ये तमाम स्किन टाइप्स पे जो हैं सूट करते हैं और dry skin, oily, normal, sensitive सब इसको यूज़ कर सकते हैं इजीली। अब आ जाते हैं जी बार सोप Cleanser पे। अब बार सोप Cleanser क्या होता है, मैं पिक्चर लगा देती हूँ। कैटाफिल के जो हैं वो बहुत आ, मशहूर हैं और बहुत अच्छे भी हैं, अच्छे रिजल्ट्स हैं उनके। इसके अलावा भी बार सोप जितने भी फेशियल फॉर्म सोप आते हैं वो आप फेस पे यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात की जा रही है bar soap cleanser. Bar soap cleanser जो है वो एक्चुअली फेस के लिए बनाया जाता है। अगर वो Cleanser है तो वो फेस के लिए बनाया गया और वो हार्ड नहीं है। बार सोप Cleanser जो है वो फेशियल की प्रॉपर्टीज़ रखते हैं फेशियल Cleanser की, ठीक है। और जो आपके बॉडी सोप होते हैं वो बहुत हार्मफुल होते हैं आपकी स्किन के लिए। ये जो फेस के लिए सोप होते हैं ये माइल्ड होते हैं, जो बॉडी सोप होते हैं वो हार्श होते हैं, वो हमने फेस पे यूज़ नहीं करने होते।
ये जी कंट्रोल
कंट्रोल करता है आपके पीएच लेवल को और इसके अलावा जी ये ऑयली और कम्बिनेशन स्किन के लिए गुड है। एट्थ वन जो है नो रिंस Cleanser, ठीक है। नो रिंस Cleanser जो है ये बहुत बेस्ट रहता है जी ड्राई स्किन के लिए, सेंसिटिव स्किन के लिए और एक्नी प्रोन स्किन के लिए। अब ये नो रिंस Cleanser जो है ये फॉर्म फॉर्मिंग वाली फॉर्म में भी होता है, क्रीम फॉर्म में भी होता है और लोशन फॉर्म में भी होता है, ठीक है ना। और इसको हमने वॉश आउट नहीं करना, धोना नहीं है, जैसे कि नेम से ही जाहिर है। ये आपकी स्किन पे रहता है जी, रिकवर भी करता है, ठीक है।
स्किन को स्टे करता है।
तो नो रिंस Cleanser बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाले Cleanser नहीं है, लेकिन ये भी जो है ना बहुत बेस्ट रहते हैं स्किन के लिए। अगर आप लेना चाहें तो आप इनको भी ले सकते हैं। और मैंने इनकी पिक्चर भी आपको दिखा दी है जी। क्लिनजिंग वाइप्स, अब जी क्लिनजिंग वाइप्स जो हैं सबसे बेस्ट जो क्लिनजिंग वाइप्स हैं ना वो हैं जी बॉडी शॉप के। इसके अलावा मैं मिनीसो से लेती हूँ, वो भी बहुत अच्छे हैं। बॉडी शॉप के विटामिन ई जो वाइप्स हैं ना, क्लिनजिंग वाइप्स, वो बहुत बेस्ट रहते हैं। उसमें विटामिन ई इंक्लूड होता है और वाइप के साथ आप बहुत अच्छे तरीके से अपने फेस को जो है वो क्लींज कर लेते हैं, ठीक है ना। लेकिन ये है कि ये बहुत, इससे आप मेकअप रिमूव तो कर लेते हैं, लेकिन जिस तरीके से फेस पे आप मसाज करके अपने मेकअप को या डस्ट को रिमूव करते हैं, ये उस तरह से रिमूव नहीं कर पाते हैं, ठीक है, वाइप्स जो हैं। लेकिन एक अगर आपको आसानी चाहिए, आप सफ़र में हैं या आपके पास कोई चीज़ नहीं है या पानी नहीं है या Cleanser नहीं है, तो फिर आप वाइप्स यूज़ कर सकते हैं, बहुत बेहतर रहते हैं। वाइप्स जो है मैंने अभी आपके साथ कल की वीडियो में शेयर किए थे, मेकअप रिमूविंग वाइप्स जो हैं वो एक अलग से आते हैं, ठीक है ना। वो ऐसे नहीं है कि जो बेबी वाइप्स हैं या कोई और वाइप्स जो हमारे सिंपल होते हैं वो नहीं है। मेकअप रिमूविंग वाइप्स जो है वो सेपरेट होते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं जी क्लिनजिंग ऑयल। अब जो क्लिनजिंग ऑयल है ये ड्राई से नॉर्मल और कम्बिनेशन स्किन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। ड्राई, नॉर्मल और कम्बिनेशन स्किन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है जी। इसी तरह जो वाइप्स हैं वो तमाम स्किन टाइप वाले यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो क्लिनजिंग ऑयल है वो ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट है और नॉर्मल स्किन वाले भी इसको यूज़ कर सकते हैं। अब ये ऑयल्स जो हैं बहुत माइल्ड होते हैं, इन ऑयल्स को ऑयल Cleanser होता है, ठीक है ना, अगर आप मार्केट में जाएंगे तो आपको अवेलेबल है। तो ऑयल Cleanser आप लेके अपनी स्किन पे छोड़ भी सकते हैं और और इसको अगर आप चाहें तो वाइप्स के साथ साफ़ भी कर सकते हैं। अब ये जो Cleanser है ये डिज़ाइन किया गया है जी ड्राई स्किन वालों के लिए, तो अगर ड्राई स्किन वाले इनको यूज़ करेंगे तो उनकी स्किन जो है वो रिकवर भी होगी और क्लिनजिंग भी हो जाएगी। फाइनल जो हमारा है वो है जी क्लिनजिंग बाम। क्लिनजिंग बाम जो है, ये बाम जो है मोस्टली आप लोगों को मिल जाएंगे बॉडी शॉप में, इसके अलावा न्यूट्रोजीना के मिल जाएंगे, एक्सपेंसिव भी होते हैं, लेकिन ये बाम अगर आप ये समझें कि ये बाम होगा तो बहुत थिक होगा, लेकिन जैसे ही ये आपकी स्किन पे लगते हैं ये डिज़ोल्व हो जाते हैं, बहुत अच्छी सी स्किन की रिकवरी भी करते हैं, स्किन को रिपेयर करते हैं और उसके साथ साथ क्लिनजिंग भी करते हैं।
थोड़े से
अच्छा, ये बहुत अच्छा मेकअप रिमूव नहीं करते, लेकिन ये वैसे आपकी स्किन की जो पोर्स हैं और उनको नीट कर देते हैं, डस्ट को आउट कर देते हैं, आपके फेस को बड़ा फ्रेश कर देते हैं। तो ये बहुत कम यूज़ होने वाली तीन तीन चीज़ें ये जो मैंने आपको, सॉरी वाइप्स तो बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, नो रिंस, क्लिनजिंग ऑयल और क्लिनजिंग बाम जो है बहुत कम यूज़ होने वाले, लेकिन बहुत इफेक्टिव प्रोडक्ट्स हैं। अच्छा जी, अब ये सारी टाइप्स जो है मैंने आप लोगों को बता दी हैं। इनकी जी टोटल टाइप्स जो बेसिकली हैं क्लिनजर्स की वो है जी अलेवन। अलेवन की अलेवन मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हैं। और वाइटनिंग में जो लोग इंटरेस्ट रखना चाहते हैं वो नेक्स्ट मेरी क्लास ज़रूर देखें, क्योंकि उनको पता चलने वाला है कि वाइटनिंग क्रीम आप लोग काफ़ी दिनों से मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे थे, तो मैं आप लोगों के साथ अपने सीक्रेट सारे शेयर करूंगी। तो whitening night cream, whitening day cream आप लोगों के साथ आने वाली है, शेयर होने वाली है। इस वीडियो में अगर कोई क्वेश्चन आप लोगों को लगता है कि अभी भी आप लोगों को मैंने एक्सप्लेन नहीं किया और आपको पूछना है, तो आप इसी वीडियो के नीचे आके कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये क्लास आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है, ये अलेवन टाइप्स आपको समझ आ गई हैं, तो मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं इंशाल्लाह मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।